तो गाईज मैंने इस विलेज को पर तभा कर दिया और भै में को चैनेज में लखा कि में तीन विलेज को डिस्ट्रॉइ करना और अभी उनमेंसे दो तो होगे तीसरा बाकी अभी और भै अभी तीसरा एक मिनिट मैं यह कहां पर आगे एक सेकेंड मेरे को कोई बतायागा मैं यहां पर कैसे आ गया हेलो मेरा सारा सम time prakt का अगया बच्चा मैं गॉडूल हो मैंने को यहां पर लाके पटक गया है गॉड़ अपने में यहां पर क्यों पटक दिया आई मीन यहां पर टीपिक के और गया किौकि मैंने इन विलेजेस में वापस जा पाएगा नहीं तो मेरे पास तर्थ नर्ग में बहुत ज़्यादा पहचान है उससे तिरको दाना पानी तो मिले जाएग जब मैं तिरको नर्ग में वीज़सेंगा जब तु Mei और फिर्स्ट रॉंड में तैरको एक G Rod对 मेरे को मेरे से एक डिख नहीं तो गाइसमें अभी रैडी होगा अपना पांच पैंकर मैं भी वेच पंच में ठीक है त्री टू वान आर्मर दिखाते हूं पहले आपको अपना भई कितना अजीब सा आर्मर भई स्टिंगल निकल रखे इसके और भई यह स्वार्ड में मेरे को ठीक टाके लगे आप पोशन स्पी लेते हैं भी स्ट्रेंथ का पोशन जंबूश का पोशन और फिर जाक अजे आवंजर्स असेंबल आर्मर भई स्टिंगल भाई साहब फाइनली मैंने वाडन को मार दिया भाई पहले ब्लाइड ने सटने तो फिर जाकर बताऊंगा मेरे साथ क्या हुआ अबी भाई साहब मैं कैसे बताऊं मेरे लेटरे लिए अभी हाथ काप रहे हैं सच में भाई मेरे हाथ पूरे शेक हो रहे हैं और भाई अब गॉड नेक्स लेवल पे ले जा और फर्स लेवल मैंने असानी से पार कर लिया बच्चा अजाज़े खुश मत हो तुझे बस अभी एक ही राउंड क्लियर कर रहे हैं अगले राउंड में तुमको पांच-पांच से लड़न से लड़ना होगा और वो असानी होने वाला वैज़े मैंने तुम्हारी नर्क की टिकट अभी से बुकर वाली है तो नेक्स राउंड के लिए अल दे बैस्ट गाइस मैंने अपना आर्मर पर पहन लिया और गॉड़न ने मेरे पर रहम का के टोटम भी दे दिया मुझ में और भई मैं सोच रहा था अगर मैंने बिना टोटम के कर दिया न तो फिर आपको एक लाइक और एक सब्सक्राइब मारने पड़ेगा एकदम जोड से दबा देना वही तो गाइस अभी जाते हैं थ्री टू वन आर्मर दिखाऊंगा पहले फिर से और भई इस बार मेरे को लगता है गॉड़न ने मेरे को बहुत अच्छा आर्मर दिया है और भी टूल्स इसका 22 लेवल है अटैक डैमेज इस आर्मर दार्मर दिया है कर दो कर दो बाई ये लास्ट वार्डन बच्छा और ये भी मर गया स्वार्डन बच्छा जाए बाई ये भी मर गया फॉलाइ के बच्छा के बाई ज conception तो लेकल